वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने channel poonam'sgarden and recycling creativity. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैलेंडुला की केयर आप कैसे करें जिससे आप इस विंटर बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर अपने गार्डन में पा सकते हैं। तो कैलेंडुला हमारा बहुत ही सुंदर प्लांट होता है और इसके फ्लावर देखने में बहुत ही प्यारे दिखाई देते हैं और इसका जो प्लांट है बहुत ही लो मेंटेन है, आपको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा बहुत कुछ बातों का ध्यान रखना है जिससे हमारा प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा और बहुत ही सारी बर्ड्स हमारे प्लांट पर आएंगी, बहुत सारे फ्लावर खिलने वाले हैं। तो जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे और आप अपने गार्डन में ऐसे ही सुंदर सुंदर प्लांट तैयार कर सकें वीडियो देख करके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं आपको दिखाती हूँ मेरे गार्डन के कैलेंडुला के प्लांट्स। तो ये हमने सीड से तैयार किए हैं। अगर आपको नहीं पता है कि इसके प्लांट्स हम सीड से कैसे तैयार करें और इसके सीड्स हम कैसे लगाएं तो वो आप मेरे चैनल पर विजिट करके इसका फुल वीडियो देख सकते हैं। मैंने पोस्ट की हुई है इसकी वीडियो और आपको ये सीड्स कब लगाने हैं ये भी मैं सब आपको उस वीडियो में बता दूंगी। तो अभी हमें इस टाइम सीड्स लगाने से हमको कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अभी अगर हम सीड्स लगाएंगे तो हमको बहुत लेट हो जाएगा और इसका फ्लावरिंग टाइम ख़त्म हो जाएगा। तो आप अभी इसको नर्सरी से ला करके अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नर्सरी में आपको इसका प्लांट फिफ्टी से ट्वेंटी रुपीज़ की रेट में मिल जाएगा आसानी से। तो देख सकते हैं आप कितने हेल्दी प्लांट और अच्छे प्लांट हमारे हो रखे हैं। तो इसमें बात कर लेते हैं अभी फर्टिलाइज़र की। तो फर्टिलाइज़र इसको हमें ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं देना है, जैसा कि मैंने बताया था कि ये बहुत ही लो मेंटेन प्लांट है विंटर का और बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर देता है। तो आपको इसमें सिर्फ लिक्विड फर्टिलाइज़र में अगर कहें तो लिक्विड फर्टिलाइज़र में आप इसको सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं पंद्रह से बीस दिन के गैप में। और अगर वर्मी कंपोस्ट की बात करें तो वर्मी कंपोस्ट आप अभी देने से थोड़ा बचें, क्योंकि अभी जैसे कि बारिश का मौसम चल रहा है तो हमारे प्लांट में फंगस आ सकती है। तो अभी आपको जो देना है इसमें देना है अभी लिक्विड फर्टिलाइज़र ही, बाकी इसमें आप पानी का ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें और अपने प्लांट को ज़्यादा से ज़्यादा ठंड से बचाएं, क्योंकि इस टाइम अभी जैसा कि ठंडा मौसम बहुत चल रहा है और जिसको हम पाला बोलते हैं तो वो हमारा प्लांट ख़राब कर देता है। तो सिर्फ हमारे प्लांट को हमें बचाना है उससे, बाकी आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। हो सके तो आप इसको कम से कम छः से सात घंटे की धूप जिसको इसको मिल सके ऐसी जगह पर रखें और ये आपका प्लांट बहुत सुंदर सुंदर फ्लावरिंग देगा। और बहुत ही अच्छी ग्रोथ में चलेगा। आपको इसमें ज़्यादा अलग से कोई केयर करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर हो सके तो अगर आपके प्लांट में फंगिसाइड लग चुका है तो आप ध्यान रखें कि उस पर कोई फंगिसाइड कोई फंगिसाइड अप्लाई कर सकते हैं अपने प्लांट पर और अपने प्लांट को फंगस से बचा सकते हैं। बाकी आपका जो प्लांट है, विंटर में बहुत सुंदर सुंदर फ्लावरिंग देने वाला है। सिर्फ आपको इन्हीं बातों का ध्यान रखना है और आपके गार्डन में सुंदर सुंदर फ्लावर बहुत जल्दी ही खिल जाएंगे इस प्लांट पर। और ये देखने में इसका फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। अगर आपके गार्डन में होगा तो आपका गार्डन और भी सुंदर दिखने वाला है। और इसका जो फ्लावर है, एक बार खिल करके कम से कम एक मई सॉरी पंद्रह दिन तक तो कम से कम इसका एक फ्लावर रहता है। तो ये था मेरा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने गार्डन में ये प्लांट ज़रूर ऐड कीजिए। अगर आपको किसी और भी प्लांट के बारे में वीडियो चाहिए तो मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। Friends, bye bye, take care, happy gardening.